At the rate N C E R T video book में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं पाठ दस, मेरी दिनचर्या। आइए शुरू करते हैं पाठ दस, मेरी दिनचर्या। नमस्ते मित्रों, मैं पीहू हूँ। मैं छः वर्ष की हूँ। आज मैं आपको अपनी दिनचर्या बताऊंगी कि मैं सुबह से शाम तक क्या करती हूँ। देखो, सूरज आकाश में उग रहा है। अब सुबह हो गई है। मैं सुबह बिस्तर से उठती हूँ और एक गिलास गुनगुना पानी पीती हूँ। मेरा दिन व्यायाम योग से शुरू होता है। फिर मैं मंजन ब्रश करती हूँ और उसके बाद नहाने नहाती हूँ। मैं नाश्ता करती हूँ और स्कूल जाने के लिए तैयार होती हूँ। मैं स्कूल में अपने सहपाठियों के साथ पढ़ती और खेलती हूँ। सूरज आकाश में ऊपर आ गया है। यह दोपहर का समय है। मैं अपने हाथ धोती हूँ और अपने मित्रों के साथ दोपहर का खाना खाती हूँ। मैं अपने स्कूल से वापस आती हूँ और कुछ देर आराम करती हूँ। सूरज छिप रहा है। यह शाम का समय है। मैं अपने मित्रों के साथ खेलती हूँ और उसके बाद पढ़ाई करती हूँ। देखो, आकाश में चांद और तारे दिखाई दे रहे हैं। यह रात का समय है। मैं अपने परिवार के साथ रात का खाना खाती हूँ। मैं कहानी की पुस्तक पढ़ती हूँ और फिर सो जाती हूँ। आइए पाठ को दोहराते हैं। पाठ है मेरी दिनचर्या। इसमें एक छः वर्ष की बच्ची पीहू अपनी दिनचर्या के बारे में बताती है कि वह सुबह से शाम तक क्या करती है। वह बोलती है, सूरज आकाश में उग रहा है, यानी सुबह हो गई है। वह बिस्तर से उठती है, एक गिलास गुनगुना पानी पीती है, फिर वह व्यायाम या योग करती है, फिर मंजन करती है और नहाती है।
फिर नाश्ता करके वह स्कूल चली जाती है। जब वह स्कूल जाती है, वहाँ पढ़ती है, खेलती है। जब आकाश में सूरज आ जाता है यानी दोपहर हो जाता है तो वह अपना हाथ धोती है और दोपहर का खाना खाती है। और जब वह स्कूल से आ घर आती है तो थोड़ी देर आराम करती है। फिर सूरज छिपने के वक्त यानी शाम के वक्त वह अपने मित्रों के साथ खेलती है और उसके बाद पढ़ाई करती है। रात में यानी जब आकाश में चाँद और तारे दिखाई देते रहते हैं तब वह अपने परिवार के साथ रात का खाना खाती है और कहानी की पुस्तक पढ़ते पढ़ते सो जाती है। आओ बातचीत करें। क, आपकी दिनचर्या क्या है? ख, आप मंजन ब्रश कब करते हैं? ग, आप कब नहाते हैं? तो आपकी दिनचर्या में आपकी दिनचर्या क्या है उसे बताएँ। आप मंजन कब करते हैं? सुबह और शाम को दोनों समय मंजन करना चाहिए। आप जब करते हैं उसे लिखें। आप कब नहाते हैं उसे भी लिखें। आओ करें। आप जो काम सुबह करते हैं उन पर सही का चिन्ह लगाइए। तो यह अलग-अलग बच्चों के लिए अलग-अलग जवाब हो सकता है, लेकिन जो सभी चीज़ें जो सुबह होती हैं उन सभी पे आपको सही का चिन्ह लगाते हैं, लगाना है। तो यहाँ पर सुबह आप नहाना चाहिए यानी सही का चिन्ह लगेगा। सुबह ब्रश करना चाहिए, सही का चिन्ह लगेगा। सुबह योग या, या व्यायाम करना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए, उस पर सही का चिन्ह लगेगा। और यहाँ पर सुबह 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 सो के उठना चाहिए, सोना नहीं चाहिए, तो इस पर गलत का चिन्ह लगे। आप जो काम दिन के समय करते हैं उन पर सही का चिन्ह लगाइए। तो दिन के समय आपको नहीं सोना चाहिए। दिन के समय आप तारे और चंद्रमा को नहीं देख सकते हैं, चाँद को नहीं देख सकते, तो उस पर गलत लगेगा। दिन में आप पढ़ सकते हैं, दिन में आप खेल सकते हैं, इन दोनों पर सही का चिन्ह लग सकता है। आप जो काम रात के समय करते हैं उन पर सही का चिन्ह लगाइए। तो यहाँ पर रात में आप स्कूल नहीं जाते हैं, रात में आप स्कूल में टिफ़िन नहीं करते हैं, धूप नहीं निकला रहता है, सूरज आकाश में नहीं दिखता है। रात में आप सोते हैं और रात में आप तारे और चाँद को देख सकते हैं, इस पर सही का चिन्ह लगेगा।
चित्र को देखकर समय का अनुमान लगाइए। अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए कि इस समय वे क्या करते हैं। तो सुबह का वक्त है, इस समय आप सुबह सुबह उठते हैं, गुनगुना पानी पी सकते हैं, नहा ब्रश करते हैं, नहाते हैं, फिर नाश्ता करके स्कूल जाते हैं। दिन के समय आप स्कूल में पढ़ते रहते हैं और लंच या ब्रेक होने पे आप अपना भोजन करते हैं और शाम के समय आप खेलते हैं, इधर उधर घूमते हैं और रात के समय आप पढ़ते हैं और सो जाते हैं। तो आपको अपने मित्रों के साथ चर्चा करना है कि इस समय आप क्या करते हैं। यह सुबह का समय है, यह दोपहर का, यह शाम का और यह रात का। यह है सुबह, यह है दोपहर, यह है शाम, यह है रात। आओ करें, जिस काम में अधिक समय लगता है उसमें रंग भरिए। खाना पकाने में, खाना खाने में, तो खाना खाने में आपको खाना पकाने में आपको रंग भरना है क्योंकि इसमें अधिक समय लगता है, खाना खाने में समय कम लगता है। ख, पानी की बोतल भरने में, टंकी भरने में, तो टंकी भरने में अधिक समय लगता है, इस वजह से आपको इसमें रंग भरना है। ऋतुएँ, यहाँ पे शीर्षक है ऋतुएँ। गर्मी, सर्दी, बरसात, बसंत। गर्मी के दिन बहुत तेज धूप निकलती है, लोगों को पसीना होता है, लोग स्विमिंग पूल का आनंद उठाते हैं, लोग कूलर, एसी इसमें रहते हैं, लोग हल्के कपड़े पहनते हैं और आइसक्रीम और तरबूज जैसी ठंडी चीज़ें खाते हैं। सर्दी के दिन में लोग आ, मोटे कपड़े पहनते हैं ठंड से बचने के लिए। हो सकता है वह बर्फ के मैदान में जाकर कुछ आइस मैन जैसे, स्नोमैन जैसी चीज़ें बनाकर उसके साथ खेल सकते हैं। Snowman, snowball, Christmas tree, Christmas जैसे त्यौहार ठंड में आते हैं। गर्मी से ठंडी के बीच में, यानी गर्मी और सर्दी के बीच में आता है बरसात। तो बरसात में काले काले बादल आते हैं आकाश में, बहुत वर्षा होती है, पानी लगता है, छाता और बाकी सी चीज़ें बरसात बरसात से जुड़ी हैं। इसी प्रकार ठंडी के बाद आता है बसंत। इसमें फूल खिलते हैं, तितलियाँ भौरे उड़ती हैं, मौसम बहुत सुहाना होता है।
ऊपर दिए गए चित्र को देखिए और गर्मी, सर्दी, बरसात और बसंत ऋतुओं के बीच अंतर और चर्चा कीजिए। नीचे दी गई वस्तुओं का ऋतु के नाम के साथ मिलान कीजिए। तो यहाँ पर कुछ वस्तुएँ दी गई हैं और जिन्हें ऋतुओं के साथ मिलाना है, जैसे गर्मी से मिलेंगे धूप, ice cream, sandwich, cold drinks और ठंडी चीज़ें, जूस और खेलकूद। गर्मी से ये जुड़ेगा। इसी प्रकार बरसात से जुड़ेगा मेढक, बादल, पकौड़े, जिलेबियाँ, छाता। इसी प्रकार बसंत से जुड़ेंगे धूप, तितलियाँ, फूल, मधुमक्खियाँ, संतरे और फल। बसंत और सर्दी से जुड़ेगा टोपी, मोजे, मफलर, गरम सूप, चाय इत्यादि। यह सर्दी से जुड़ेगा। आओ बातचीत करें। क, आप गर्मियों में क्या खाते हैं? तो आप गर्मियों में ठंडी चीज़ें खाते हैं, जैसे आइसक्रीम, तरबूज, खीरे खीरे या ककड़ी इत्यादि जैसी चीज़ें, और खूब पानी पीते हैं। ख, आप सर्दियों में क्या पहनते हैं? तो आप सर्दियों में सर्दियों में मोटे कपड़े पहनते हैं, जैसे जैकेट, स्वेटर, मफलर, मोजे, दस्ताने, टोपी, मफलर इत्यादि। आओ करें। ऋतुओं के नाम लिखिए और चित्रों के से ऋतुओं का मिलान कीजिए। ऋतुओं के नाम लिखना है और चित्रों से ऋतुओं का मिलान करना है। यह है सर्दी, यह है बरसात, यह है गर्मी। तो सर्दी से जुड़ी हुई चीज़ें टोपी, मफलर, जूते, स्वेटर, दस्ताने और ये गर्मी से जुड़ी हुई चीज़ें, हल्के कपड़े और टोपी, धूप से बचने के लिए हल्की चप्पल और बरसात से बचने के लिए रेनकोट और छाते। तो आपको भी ऐसे ही मिलाना है। आप ध्यान देंगे, सर्दी से जुड़ी हुई चीज़ें हैं टोपी, मफलर, जूते, दस्ताने, स्वेटर और बरसात से बचने के लिए हैं छाते, रेनकोट, गर्मी से बचने के लिए हैं हल्के कपड़े और चप्पल। परियोजना कार्य, बच्चों को विभिन्न ऋतुओं में खाई जाने वाली मनपसंद वस्तुओं और मनाए जाने वाले त्योहारों का चित्र बनाने या चिपकाने को कहें, यह शिक्षक के लिए निर्देश है। आ, इसी प्रकार के और वीडियोज़ के लिए आप N C E R T video book को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।